दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग इस बोर्ड का कनेक्शन करना सीखेंगे। जैसे कि ये हमारा फैन रेगुलेटर लगा हुआ है, यह हमारा स्विच लगा हुआ है, यह हमारा पाँच एम्पेयर का एक सॉकेट ये लगा हुआ है, पाँच एम्पेयर का ये सॉकेट सॉकेट लगा हुआ है। तो इसको हम कैसे कनेक्ट करें प्रॉपर तरीके से, जिससे कि जो भी हम उपकरण इस बोर्ड से चलाएं वो सही तरीके से चलता रहे। तो कैसे हम इसे कनेक्शन करें, आइए सीख लेते हैं। तो अब देखिए, यह मैंने बोर्ड को पलट दिया है। यहाँ पर देखिए हमारे स्विच लगे हुए हैं, ये हमारा फैन रेगुलेटर लगा हुआ है और ये हमारा दोनों सॉकेट लगा हुआ है और ये स्विच लगा हुआ है। अब इसको हमें कनेक्शन करने के लिए सबसे पहले हमारे जो पॉइंट्स हैं नीचे वाले, जो हमारे स्विचों के, इनको हम शायद सीधे सीधे शॉर्ट कर देंगे, ठीक है, और इसको भी शॉर्ट कर देंगे। तो देखिए, इसको सबसे पहले हम इस तरह से ऐसे ही आपको डालना है, हर एक स्विच में इस तरह से आप डाल देंगे। ये देखिए, सबसे सही तरीका यही होता है, अलग अलग कनेक्शन करने से बढ़िया है इस तरह से आप सीधे सीधे शॉर्ट कर दीजिए। ये देखिए, एक को मैं टाइट कर दिया, इसी तरह से सभी को मैं टाइट कर दूंगा। ये देखिए, ये सारे सारे हमारे स्विच जो है वो शॉर्ट हो गए। अब इसी तरह से ये नीचे वाले पॉइंट्स भी हमको शॉर्ट कर देने हैं। तो देखिए, इस तरह से हमको डालना है यहाँ पे, इस तरह से, ठीक है, इस तरह से डालना है। ये देखिए, अब ये नीचे वाले पॉइंट्स सारे के सारे शॉर्ट हो गए और ये नीचे वाले पॉइंट्स एकदम से शॉर्ट हो गए। अब हमें इस रेगुलेटर का कनेक्शन करना है और इन दोनों सॉकेटों का कनेक्शन करना है। तो कैसे करेंगे, देखिए, सबसे पहली बात तो ये रेगुलेटर कनेक्शन करना है तो क्या करना है, देखिए अब यहाँ पर क्या होगा कि किसी एक जगह पे, चाहे यहाँ पे, चाहे यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, कहीं पर भी एक जगह पे आप मेन फेस का वायर ला करके लगा देंगे तो उससे क्या होगा कि सारे के सारे ये जो नीचे वाले पॉइंट शॉर्ट हैं तो सभी में सप्लाई पहुंच जाएगी, ठीक है। तो कहीं पर एक जगह पे लाके आप फेस का वायर कनेक्ट कर दीजिएगा, सभी जगह सप्लाई पहुंच जाएगी। अब ये हुआ कि जो ऊपर वाले जो ये हमारे पॉइंट्स खाली पड़े हुए हैं, अब इन्हीं से हमें उन उन इक्विपमेंटों को सप्लाई देनी है, जो फेस देना है हमें। अब चूंकि फैन रेगुलेटर लगा हुआ है तो हम क्या करेंगे, यहां से इस तरह से ये हमने फैन रेगुलेटर कनेक्शन कर दिया। जब तक हमारा जो स्विच है वो ऑफ रहेगा तो ये सप्लाई यहीं की यहीं बनी रहेगी, फेस सप्लाई ऊपर वाले पॉइंट में सप्लाई नहीं आएगी। लेकिन जैसे ही हम स्विच को ऑन करेंगे ये सप्लाई यहाँ से यहाँ पहुंच जाएगी और यहाँ से ये सप्लाई आ जाएगी फैन रेगुलेटर में, और फैन रेगुलेटर से जो सप्लाई निकलेगी वो इस तार में निकलेगी और इस तार को हम ले जा करके फैन को दे देंगे, फैन में एक पॉइंट में लगा देंगे और दूसरा वाला जो है हमारा न्यूट्रल में कनेक्ट हो जाएगा। मतलब इस रेगुलेटर में सप्लाई कहाँ से आएगी, इस स्विच के थ्रू आएगी। जैसे हम स्विच को ऑफ कर देंगे तो भी हमारा पंखा बंद हो जाएगा, और या फिर हम इस रेगुलेटर को भी ऑफ कर देंगे तो भी हमारा पंखा बंद हो जाएगा। तो इस आउटपुट वाले जो हमारा स्विच का जो आउटपुट वाला पॉइंट है वहां पर हम फैन रेगुलेटर का एक तार लगा देंगे और दूसरा वाला तार जो है हम ले जा करके पंखे में लगा देंगे। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ना कि ये दो टर्मिनल है हमारे, इन दोनों टर्मिनल में से एक जगह पर इस वाले तार को ले जा करके हम लगा देंगे और दूसरे वाले में हम न्यूट्रल लगा देंगे तो हमारा पंखा चलने लगेगा। अब बात आती है इन दो सॉकेटों को कंट्रोल करने के लिए। तो देखिए यहाँ पर क्या है, देखिए ये एक तो ये स्विच है हमारा, एक ये स्विच है हमारा, इन दोनों के ऊपर वाले पॉइंट्स हमारे खाली हैं। तो सिंपल हमें करना क्या है कि यहाँ से इस तरह से यहाँ पे एक तार हमने यहाँ पे कनेक्ट कर दिया और इसको हमने ये हमने टाइट कर दिया। जो दूसरा वाला हमारा पॉइंट है उसको हम ला करके यहाँ पे कनेक्ट कर देंगे, ठीक है, यहाँ पे कनेक्ट कर देंगे। ये देखिए ये हमारा कनेक्ट हो गया। अब यहाँ पर देखिए ये यहाँ पे लिखा होता है, देखिए आप देख भी रहे हो यहाँ पे एल लिखा हुआ है और यहाँ पर एन लिखा हुआ है, तो लाइन वाले पे आप ला कनेक्ट कर देंगे। अब देखिए यह जो सॉकेट है हमारा उसको भी कनेक्ट करने के लिए हम यहाँ से सीधे इस तरह से यहाँ पे एक तार लगा देंगे, ये हमने टाइट कर दिया और ये वाला तार ला करके हम यहाँ पे लगा देंगे। अब ये देखिए हमने ये लाइन दे दिया यहाँ। अब यहाँ पर जो है हमारा एक न्यूट्रल का तार हम यहाँ पर ला के लगा देंगे। एक तार हमने यहाँ पर न्यूट्रल का लगा दिया, ठीक है, और एक तार हम यहाँ पर न्यूट्रल का लगा देंगे। अब देखिए यहाँ पर क्या है, इस जगह पर हमको अर्थ का वायर कनेक्ट करना है, ठीक है। एक अर्थिंग का तार हम यहाँ पर ला करके कनेक्ट कर देंगे तो हमारा अर्थिंग भी कंप्लीट हो जाएगा। अब देखिए इस तरह से हमारे पूरे बोर्ड की वायरिंग हो गई। ये हमारा ऊपर वाला मैंने आपको समझाई दिया था, ये फैन रेगुलेटर भी हो गया क्लियर। यहाँ से जैसे स्विच को ऑन करेंगे यहाँ पे आ जाएगी सप्लाई, फेस आ जाएगा और यहाँ से हम न्यूट्रल इसको दे ही रहे हैं तो हमारा इस सॉकेट में फेस न्यूट्रल आ गया। और ये हमारा अर्थिंग का तार है, हमने एक अर्थिंग का तार यहाँ पर हम अर्थिंग कनेक्ट कर देंगे तो यहाँ पे अर्थिंग हमारा आ जाएगा, तो ये हमारा कंप्लीट हो गया। यहाँ से देखिए फेस यहाँ पे आ जाएगा और ये जो हमारा यहाँ पे न्यूट्रल आ रहा है देखिए इस तार से, और ये देखिए यहीं से अर्थिंग हमारी यहाँ पे आ जा रही है, तो ये अभी हमारी अर्थिंग कंप्लीट हो गई। तो इस तरह से हमारा पूरा का पूरा बोर्ड जो है वह बन चुका है। आप इस तरह से पूरे बोर्ड का कनेक्शन कर सकते हैं। तो ये हमारे पूरे बोर्ड की वायरिंग हो गई। तो मुझे उम्मीद है कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, जिससे उनको भी जानकारी मिल पाए। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। नमस्कार दोस्तों।